एक बार फिर से अक्षरा सिंग का नाम सुर्खियों में आ गया है जी हाँ अक्षरा सिंग और पवन सिंग के विवात के बारे में तो हर किसी ने सुना लेकिन आपको बता दें कि एक बार एक साथ तमाम भोशपूरी हिट गाने देने वाली जोड़ी अक्षरा और रतेश पांडे के बीच शनिवार को दूर्या इस तरह से बढ़ गई कि मानों मामला थाने तक जा पहुचा जी हाँ अक्षरा सिंग ने सारनाथ थाने में भोशपूरी गायक रतेश पांडे के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है स्त्रोतों की माने तो आरोप ये लगाया जा रहा है कि रतेश ने उनके साथ अब भद्रता की मार कर जाने की धमकी भी दी सारनाथ थाना छेत्र में तिल्मा अप्पूर में अक्षरा सिंग का स्टूडियो है शिकायत में कहा गया है कि शनिवार को शूटिंग के दोरान भृतेश पांडे वहां मौजूद थे शूटिंग के दोरान ही अब भद्रता शुरू कर दी गई विरोध करने पर मार पीट और गाली का लोच हुई जान से मारने की भी धमकी दी गई मामला थाने पहुँचने पर स्सपी के संग्यान में आया स्सपी प्रभाकर चौदरी ने जाच कर शिकायत दज करने का निर्देश दिया सारना थाने में आकर रितेश को अपना पक्ष रखने को कहा भोजपूरी सिनेमा के राइजिंग सुपरस्टार का जाने वाले रितेश पांडे और अक्षरा सिंग काई सालों से साथ साथ काम कर रहे थे दोनों को भोजपूरी गाना हायरे जुलनिया खूब चमका था वियार के रहतास के मूल निवासे रितेश को अपने गाने करुआ तेल से प्रसिद्धे मिली इस गाने के सुपर हिट होने के पीछे भी सबरदस्त कहानी है लेकिन अब जब अक्षरा सिंग ने उनके उपर इतनी बड़ी शिकायत दर्ज करवाई है तो देखना होगा कि आगे भविश्य में इन दोनों की जोड़ी किस मुकाम पर पहुँचती है नेक्स्ट नाइन बोजपूरिया से आर्थिक रिपोर्ट नेक्स्ट नाइन न्यूज भोजपूरिया के सब्सक्राइब करी अलेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई